Hello everyone, welcome to your own YouTube channel the mathematician show. Friends, उम्मीद करता हूं कि आप लोग अच्छे होंगे। आज के इस वीडियो में मैं आपको manuu b.ed biological sciences entrance exam से रिलेटेड कुछ इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन देने वाला हूं। इससे पहले वीडियो में मैंने मानू पॉलिटेक्निक एंट्रेंस एग्ज़ाम से रिलेटेड जो भी इन्फॉर्मेशन दिया था वो बिल्कुल सही हुआ और जो भी मैंने बात बताया था वो फर्स्ट प्रोविजनल लिस्ट में एकदम बिल्कुल सही हुआ, सच साबित हुआ, क्योंकि फर्स्ट प्रोविजनल लिस्ट आ चुका है उसमें और जो मैंने बताया था वो सही हो गया। मैंने बताया था उसमें कि 251 रैंक, जो मेन बात, बहुत सारी बातें बताई थी, उसमें जो मेन बात था कि 251 रैंक या उससे कम होगा तो आपका Admission Darbhanga में हो जाएगा और जो भी इंजीनियरिंग के लिए आपने पहला प्रेफरेंस दिया होगा उसमें ही आपका Admission होगा। यानी जैसे कि जिस बच्चे का दो सौ इक्यावन या उससे कम रैंक होगा और उस बच्चे ने Darbhanga को चुना होगा और मान लीजिए कि सिविल इंजीनियरिंग चुना होगा तो उसको सिविल इंजीनियरिंग का सीट अलॉट हुआ है, ठीक है। और दो सौ इक्यावन ही नहीं, उसके बाद मैंने कहा था कि ये तो कंफर्म हो गया कि दो सौ इक्यावन या उससे कम एकदम कंफर्म, लेकिन उसके बाद भी जो बच्चे स्पेशल कैटेगरी से बिलोंग बिलोंग करेंगे तो उनका भी नाम आ सकता है और वैसा ही हुआ। 350 तक जो है सो ऐसे बच्चे हैं जिसका रैंक 350 है, उसको जो सीट उन्होंने फर्स्ट प्रेफरेंस दिया था वो अलॉट हो गया और जिस इंजीनियरिंग के लिए उन्होंने फर्स्ट प्रेफरेंस दिया था वो उन्हें अलॉट हो गया। तो ये इसलिए मैं बता रहा हूँ क्योंकि जो इन्फॉर्मेशन मैं आपको देने वाला हूँ वो पूरी तरह जो है आप उस पर विश्वास कर सकते हैं। तो चलिए अपने टॉपिक पे आते हैं। इस वीडियो में मैं आपको manuu b.ed biological sciences entrance exam से रिलेटेड पांच इन्फॉर्मेशन देने वाला हूं जो कि बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाला है। पहला है कि हर Centre पर कितने बच्चे ने Exam दिया, उसके बाद दूसरा कितने एबसेंट रहे, कितने Rank पर कौन सा Centre मिलेगा, कितने Rank वाले का First List में नाम आ जाएगा Darbhanga में, और कितने Rank आने पर Darbhanga में Admission Confirm समझा जाए। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले हर Centre पर कितने बच्चों ने Exam दिया है वो हम लोग जानेंगे। आसनसोल, यहाँ 25 बच्चों ने एंट्रेंस Exam इस Centre से दिया है और चार बच्चे एबसेंट रहे हैं। औरंगाबाद, यहाँ इस Centre से तीन बच्चे ने एंट्रेंस दिया है। आजमगढ़, इस Centre से सत्रह बच्चों ने एंट्रेंस दिया है, दो बच्चे एबसेंट रहे। बेंगलुरु, इस Centre से एक बच्चे ने एंट्रेंस दिया है। भोपाल, यहाँ भी एक।
कटक, यहाँ से कोई भी एंट्रेंस Exam नहीं दिए हैं। बीदर, इस सेंटर पर भी एक बच्चा था। अब Darbhanga, इस सेंटर से टोटल 184 बच्चों ने एंट्रेंस Exam दिया है और 26 बच्चे एब्सेंट रहे हैं। दिल्ली एनसीआर, यहाँ से छः बच्चे ने एंट्रेंस Exam दिया है, एक एब्सेंट रहे। hyderabad, यहाँ से पंद्रह बच्चों ने एंट्रेंस Exam दिया है, छः बच्चे जो है एब्सेंट रहे हैं। उसके बाद जम्मू से और कड़प्पा से कोई भी एंट्रेंस Exam इन दोनों सेंटर से नहीं दिए हैं। उसके बाद आते हैं किशनगंज, किशनगंज यहाँ से 42 बच्चों ने एंट्रेंस Exam दिया है इस सेंटर से। उसके बाद है लखनऊ, यहाँ से दो बच्चे ने एंट्रेंस Exam दिया है। नूह से किसी भी बच्चे ने एंट्रेंस Exam नहीं दिया है उस सेंटर से। उसके बाद है पटना, पटना से 85 बच्चों ने एंट्रेंस Exam दिया है इस सेंटर से। उसके बाद आते हैं रांची, इस सेंटर से तीन बच्चों ने एंट्रेंस Exam दिया है। संभल, यहाँ से छः बच्चों ने Exam दिया है एंट्रेंस का। और श्रीनगर, इस सेंटर से एक बच्चे ने एंट्रेंस Exam दिया है manuu b.ed biological sciences में Admission के लिए। तो ये हमने सेंटर वाइज जान लिया। टोटल आपको पता है कि 18 सेंटर्स हैं, ठीक है, जहाँ एंट्रेंस Exam होता है, 12 राज्य के और एक दिल्ली, अ, एनसीआर मिला के। तो ये हमने जान लिया कि हर सेंटर से कितने बच्चे एंट्रेंस Exam दिए हैं और कितने बच्चे एब्सेंट रहे हैं। अब हम लोग स्टेट वाइज जानेंगे। ये जानने से क्या होगा ना कि रैंक लिस्ट कितना में कितना रैंक आने पर हमारा Admission Confirm होगा, ये हमें समझ में आ जाएगा। तो चलिए अब हम लोग स्टेट वाइज जान लेते हैं। स्टेट वाइज जानेंगे। झारखंड, झारखंड झारखंड पे कुल सेंटर मिला के तीन बच्चों ने यहाँ से एंट्रेंस Exam दिया है। उसके बाद दिल्ली एनसीआर, यहाँ से छः बच्चे ने एंट्रेंस Exam दिया है। अब हरियाणा नूह में यहाँ से कोई भी Exam नहीं दिए हैं एंट्रेंस का। उसके बाद है कर्नाटक, ठीक है, इस सेंटर से दो बच्चे ने Exam दिया है, ठीक है। उसके बाद है महाराष्ट्र, यहाँ से तीन, यूपी यहाँ से पच्चीस, जम्मू एंड कश्मीर, ठीक है, एक, वेस्ट बंगाल 25, मध्य प्रदेश एमपी एक, बिहार, सबसे ज़्यादा बच्चे यहीं से Exam देते हैं, 311, और तेलंगाना 15। तो ये स्टेट वाइज हो गया। आप लोगों को पता है कि टोटल सीट्स है 204 Biological Sciences में, और इस बार 392 बच्चों ने एंट्रेंस Exam दिया है। रैंक लिस्ट में आप लोग देख सकते हैं। तो इससे अब ये हम लोग पता लगा सकते हैं, आप लोग देखिए कि नूह हरियाणा में 16 सीट है, ठीक है, Biological Sciences का, और यहाँ से कोई भी बच्चा Exam नहीं दिया है। तो यहाँ पे बाहर से बच्चों का Admission होने वाला है। उसके बाद कर्नाटक, यहाँ दो बच्चों ने एंट्रेंस दिया है, सीट है टोटल 16 यहाँ भी। तो आप समझ सकते हैं ये दोनों बच्चा कितना भाग्यशाली होगा कि अगर कर्नाटक रेफरेंस प्रेफरेंस देगा तो इसका Admission हो जाएगा, चाहे उसका Rank कितना भी रहे, उससे कोई मतलब नहीं है। तो ये हो गया। उसके बाद महाराष्ट्र, ठीक है, यहाँ तीन बच्चे ने Exam दिया है, सोलह सीट यहाँ भी है, तो यहाँ भी आसानी से Admission हो जाएगा। उसके बाद यूपी, यहाँ भी सोलह सीट है, संभल में जो सेंटर है वहाँ सोलह सीट है, पच्चीस बच्चे ने दिया है, तो यहाँ थोड़ा कंपटीशन लग रहा है। उसके बाद जम्मू कश्मीर, यहाँ भी सोलह सीट है और एक ही बच्चे यहाँ से Exam दिया है, तो आसानी से इस बच्चे का होना है। उसके बाद आसनसोल वेस्ट बंगाल में जो है सेंटर, तो वहाँ भी आसानी से Admission हो जाएगा, इकतीस सीट है, पच्चीस ही बच्चा है। उसके बाद मध्य प्रदेश में भी इकतीस सीट है भोपाल में, और एक ही बच्चे ने Exam दिया वहाँ से, तो बाहर से पड़ोसी राज्यों से वहाँ Admission होने वाला है, ठीक है। उसके बाद है बिहार, सीट है इकतीस बिहार में, ठीक है, और तीन सौ ग्यारह बच्चे ने Exam दिया है, तो सबसे ज़्यादा जो कंपटीशन रस है यही है। तेलंगाना में भी इकतीस सीट है और सिर्फ पंद्रह बच्चे ने एंट्रेंस Exam दिया। तो इससे आप समझ सकते हैं कि बिहार यानी Darbhanga वाले सेंटर को छोड़ के कहीं भी आसानी से Admission हो जाएगा, चाहे Rank कितना भी होगा उससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता है, ठीक है। तो आसानी से Admission होने जा रहा है, लेकिन फर्स्ट प्रेफरेंस अगर दिए होंगे तो। लेकिन बिहार में जो है यहाँ सबसे ज़्यादा कंपटीशन है, तो यहाँ किस बच्चे का First List में नाम आएगा, Darbhanga अलॉट होगा सीट, और कितना Rank पे Admission Confirm समझा जाए, तो ये मैं आपको बता देता हूँ। यहाँ बिहार में, ठीक है, Darbhanga उसी को अलॉट होगा, ठीक है, ये कंफर्म मैं बता रहा हूँ, इससे ज़्यादा भी हो सकता है। उसमें First List में नाम आ जाए और Darbhanga सीट अलॉट हो जाए, इसके लिए Rank चाहिए कम से कम 42, 42 या इससे कम अगर Rank है किसी बच्चे का तो वो एकदम निश्चिंत हो जाए, कंफर्म हो जाए कि उसका Admission यहीं होना है Darbhanga में, ठीक है। अगर 42 Rank है या उससे कम है तो Darbhanga सीट अलॉट हो जाएगा, इसमें कोई कंफ्यूजन नहीं होना चाहिए। और चाहे उससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता कि आपका कौन सा कैटेगरी है, जनरल है, S C, S T, O B C, P W D, कुछ भी हो, ई डब्ल्यू एस कुछ भी हो, वीमेन हो, उसको इतना बयालीस Rank आने पे Darbhanga सीट अलॉट होना है या उससे कम आने पे। इससे ज़्यादा Rank वाले का भी First List में नाम आ सकता है Darbhanga में, ठीक है, सीट अलॉट हो सकता है। बस इतना शर्त समझिए कि उसका कोई भी स्पेशल कैटेगरी होना चाहिए, चाहे ई डब्ल्यू एस हो या वोमेन, वोमेन ई डब्ल्यू एस हो या ओ बी सी वोमेन हो, ठीक है, या पी डब्ल्यू डी हो या E W S P W D हो, यानी इस तरह के जो बच्चे होंगे या फिर खेल कोटा से हो, इस तरह के बच्चे जो होंगे उनका भी नाम आ सकता है Darbhanga के लिए First List में। लेकिन 42 Rank तक अगर होगा तो कंफर्म हो जाइए कि आपका Admission हो रहा है Darbhanga में। फ्रेंड्स, अगर ये वीडियो आपको हेल्पफुल और इन्फॉर्मेटिव लगा हो तो वीडियो को लाइक कर दें, और अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें और इस वीडियो को अपने साथी स्टूडेंट के साथ शेयर ज़रूर करें ताकि उनका भी कन्फ्यूज़न दूर हो सके। Thanks for watching.